तो अभी हमारा नेक्स्ट टॉपिक है dollar exist. Basically dollar exist में हम चेक करते हैं कि वो फील्ड एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर, ठीक है। सपोज मेरे पास चार डॉक्यूमेंट्स हैं एक कलेक्शन के अंदर एंड दो कलेक्शन के, दो डॉक्यूमेंट्स के अंदर नेम फील्ड है एंड दो कलेक्शन के अंदर नेम फील्ड नहीं है, ठीक है। अगर मैं चेक करूँगा कि नेम एग्जिस्ट ट्रू, तो जिसमें इसमें नेम फील्ड है वो वो फील्ड वो वो डॉक्यूमेंट मुझे रिटर्न कर देगा। अगर मैं चेक करूँगा कि नेम एग्जिस्ट फॉल्स, ठीक है, तो मुझे ऐसे डॉक्यूमेंट मिलेंगे जिसमें नेम फील्ड नहीं हो। ओके, तो आते हैं डेफिनेशन की तरफ। When the boolean value is true, the dollar exist operator matches the document that contains the field with any value including null. Okay, तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बोला कि अगर हम डॉलर एग्जिस्ट में अगर बुलियन वैल्यू में अगर ट्रू दे देंगे तो वो चेक करेगा कि वो फील्ड एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर। ओके, अगर वो डॉक्यूमेंट के अंदर वो फील्ड एग्जिस्ट कर रहा रहेगा तो वो वो डॉक्यूमेंट्स मुझे रिटर्न कर देगा मेरा आउटपुट, ठीक है। अगर with the if the boolean value is false, the dollar exist operator matches the documents that don't contain the field. Okay, तो अगर मैं बुलियन वैल्यू फॉल्स दे दूंगा तो वो मैच करेगा कि ये ये फील्ड कौन किस किस डॉक्यूमेंट में एग्जिस्ट नहीं करता। अगर वो उस उस डॉक्यूमेंट में एग्जिस्ट नहीं करता रहेगा तो वो डॉक्यूमेंट मुझे रिटर्न कर देगा मेरा आउटपुट वाले स्क्रीन पे, ठीक है। तो सिंटेक्स काफ़ी सिंपल है, मुझे केवल लिखना है D B dot collection dot find and after that round bracket curly braces and मेरा फील्ड का नाम, आफ्टर दैट कॉलन और एक और कर्ली ब्रेसेस, उसके अंदर हम लिखेंगे डॉलर एग्जिस्ट कॉलन ट्रू या फॉल्स। ओके, ये ट्रू या फॉल्स को हम जीरो या वन में भी ले सकते हैं। ओके, तो जीरो जीरो मीन्स होता है हमारा फॉल्स एंड वन मीन्स होता है हमारा ट्रू, ठीक है। तो मैं वो बताने वाला हूँ अपने मोंगो सेल के अंदर, ठीक है। तो अभी मैं जाता हूँ अपने मोंगो सेल में और मैं क्वेरी लिख के बताता हूँ आप लोग को, ठीक है। सबसे पहले मैं अभी सबसे नीचे जाता हूँ। ओके, तो मैं जैसा कि बता दूँ, मैं वर्क कर रहा हूँ एक राहुल टेक्नोलॉजी डेटाबेस के ऊपर, ठीक है। एंड उसमें टोटल मेरे पास दस डॉक्यूमेंट्स है। एम्प्लॉयज़ एक मैंने बनाया था कलेक्शन एम्प्लॉयज़ एंड उसके अंदर टोटल टेन डॉक्यूमेंट है। ओके, अगर मैं आप लोग को एक डॉक्यूमेंट्स दिखा दूँ तो मैंने कुछ डॉक्यूमेंट इस इस तरीके से रखा है। ये ये डॉक्यूमेंट का स्ट्रक्चर है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो मैं काम करता हूँ, सबसे पहले मुझे चेक करना है कि डॉलर एग्जिस्ट ट्रू या फॉल्स करने के लिए, आ, तो मुझे एक फील्ड ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्योंकि मेरे पास अभी जितने फील्ड है, जो जो फील्ड्स है वो सब वो सब डॉक्यूमेंट में एग्जिस्ट ही करता है, मीन्स ऐसा कोई मैंने बनाया नहीं था कि वो फील्ड एग्जिस्ट ना करता हो, ठीक है। तो मैं एक नया फील्ड ऐड करता हूँ, मैं कर रहा हूँ डेट ऑफ ज्वाइनिंग और उसमें अभी का करंट डेट स्टोर कर दूँगा। ओके, तो मैं लिखता हूँ D B dot employees dot अपडेट मैनी, ठीक है, round bracket curly braces and ये रहा मेरा first curly braces and second curly braces में हम लिखते हैं कि हमें आ, क्या डॉक्यूमेंट ऐड करना है। तो सबसे पहले मुझे ऐड करना, क्या फील्ड ऐड करना है, तो मुझे सबसे पहले डॉलर सेट लिखना है एंड आफ्टर that मैं यहाँ पे एक कर्ली ब्रेसेस ओपन कर रहा हूँ और मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ डेट ऑफ ज्वाइनिंग मुझे ऐड करना है और डेट ऑफ ज्वाइनिंग में मुझे वैल्यू क्या डालना है जो आज का डेट है, अभी करंट डेट चल रहा है। मैं लिख देता हूँ न्यू डेट एंड जैसे मैं एंटर करूँगा तो आप लोग देख सकते हैं कि मैच काउंट उसको टेन मिला एंड उसने मॉडिफाइड काउंट टेन कर दिया। मीन जितने भी डॉक्यूमेंट है सबके अंदर उसने डेट ऑफ ज्वाइनिंग करके फील्ड ऐड कर दिया है। ओके, अगर मैं दिखाऊं आप लोगों को तो आप लोग देख सकते हैं date of joining field add हो चुका है मेरा and date of joining add field हो चुका है। ठीक है, तो एक काम करता हूँ मैं अभी के लिए मैं किसी दो डॉक्यूमेंट में से डेट ऑफ ज्वाइनिंग फील्ड को रिमूव करता हूँ और आफ्टर that मैं चेक करता हूँ, मैं तो मैं डॉलर एग्जिस्ट प्रॉपर चेक कर पाऊँगा। ठीक है, तो मैं एक काम करता हूँ कि मैं two zero nine and two two one zero में जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग फील्ड है मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ। ओके, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे क्वेरी लिखूँगा मैं कि D B dot employees dot update one round bracket first curly braces and first curly braces में मुझे लिखना है जिसका एम्प्लॉय आईडी 209 हो एंड कॉमा लगा के मुझे सेकंड ब्रैकेट में लिखना है डॉलर और यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ अनसेट। अनसेट से क्या होता है कि वो फील्ड को अनसेट कर देगा, मीन्स डिलीट कर देगा। और मैं लिखता हूँ यहाँ पे date of joining colon one, जैसे मैं एंटर करूँगा तो उसको मैच काउंट वन मिला एंड उसने मॉडिफाइड काउंट वन कर दिया। ठीक है, तो टू जीरो नाइन हो गया। एंड अब मैं अभी एक और एम्प्लॉय को ऐड रिमूव करता हूँ, date of joining field remove करता हूँ, तो मैं करता हूँ एम्प्लॉय आईडी इसका टू टेन है। ओके, तो आप लोग देख सकते हो दो, दो डॉक्यूमेंट में से date of joining field remove हो चुका है। ठीक है, अगर मैं D B dot employees dot find करके दिखाऊँ तो आप लोग देख सकते हैं कि इसका एम्प्लॉय आई डी टू टेन है तो इसमें डेट ऑफ ज्वाइनिंग फील्ड नहीं है, एंड इसका एम्प्लॉय टू जीरो नाइन है तो इसमें भी डेट ऑफ ज्वाइनिंग फील्ड नहीं है। ठीक है, एंड उसके बाद ये रहा हमारा टू जीरो एट, बाकी के जितने भी फील्ड है सब में date of joining field exist करता है। ओके, अगर मैं पूरे डॉक्यूमेंट का काउंट आप लोग को दिखाऊं तो आप लोग देख सकते हो कि टोटल टेन डॉक्यूमेंट्स हैं। ओके, उसमें से एट ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें date of joining field exist करता है एंड टू ऐसे डॉक्यूमेंट है जिसमें date of joining field exist ही नहीं करता है। ठीक है, तो अभी हम उसके लिए क्वेरी लिखते हैं। तो सबसे पहले मैं लिखता हूँ D B dot employees dot find, okay, and find के अंदर मेरा राउंड ब्रैकेट कर्ली ब्रेसेस, ठीक है, एंड यहाँ पे मैं फील्ड लिखूंगा, मैं लिखूंगा date of joining colon, after that मेरा कर्ली ब्रेसेस आएगा और मैं लिखूंगा exist, E X I S T S, okay, exist colon true. जैसे ही मैं एंटर करूँगा तो आप लोग देख सकते हो मुझे ऐसे ऐसे डॉक्यूमेंट्स मिले रहेंगे जिसका, जिसमें date of joining field exist करता है। ओके, अगर मैं इसका काउंट आप लोग को दिखाऊं तो मैं सिंपल यहाँ पे लिखूंगा डॉट काउंट फंक्शन। तो आप लोग देख सकते हो टोटल ऐसे एट डॉक्यूमेंट है जिसमें date of joining field exist करता है। ओके, एंड अगर मुझे, मैं यहाँ पे फॉल्स कर दूँ तो टोटल टू ऐसे डॉक्यूमेंट्स मुझे मिले हैं जिसमें date of joining field exist ही नहीं करता है। ओके, तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था, जो ट्रू और फॉल्स होता है उसका मतलब होता है one and zero. One means होता है ट्रू एंड जीरो मीन्स होता है मेरा फॉल्स। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ डेट ऑफ ज्वाइनिंग एग्जिस्ट और यहाँ पे मैं लिख दूँ ज़ीरो, तो ज़ीरो मीन्स होता है फॉल्स। तो जैसे ही मैं एंटर करूँगा आप लोग देख सकते हो मुझे सेम आउटपुट मिला है फॉल्स के जैसा, मीन्स फॉल्स में भी मेरा टू डॉक्यूमेंट रिटर्न किया था और यहाँ पे भी मेरा दो डॉक्यूमेंट रिटर्न किया गया। ओके, अगर मैं यहाँ से ज़ीरो की जगह पे वन कर दूँ तो मुझे अभी एट डॉक्यूमेंट मिलेंगे जो कि मेरा एक्सपेक्टेड था। ठीक है, क्योंकि ट्रू, ट्रू मतलब होता है वन, हम या तो ट्रू लिख सकते हैं या तो वन लिख सकते हैं, या तो हम फॉल्स लिख सकते हैं या तो हम ज़ीरो लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर मेरे मेल आईडी में पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then bye.